खम्बा घनी मारो rajasthan परिवार पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जितने भी एम आर पी एन है, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद कर रही हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज से न्यू सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं blackboard class with me doctor Taruna Sharma, जिसमें हम देखेंगे Rajasthan History के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। चाहे आपका कोई भी एग्जाम हो, RPSC का बच्चों, RAS का हो, ACF का हो, PATWARI का हो, POLICE का हो, REET का हो, जूनियर इंजीनियर का हो, जूनियर अकाउंटेंट का हो, जो भी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जहां से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आते हैं, उन टॉपिक्स को हम इस सीरीज में कवर करेंगे। आप सीरीज बताइएगा कैसी लगी है, ठीक है। और Blackboard class तो आपको वो पुराने स्कूल के दिन भी याद आएंगे, तो आप इंजॉय भी करोगे इस क्लास को। और उसके साथ साथ एक डिफरेंस बताना, अभी आप ये video देख रहे हो राइट now, ठीक है, कि वो पुराने वाले स्कूल डेज वाले video में और इस वाले स्कूल डेज वाले दिनों में क्या डिफरेंस है, आपको डिफरेंस बताना है। आप बताओ, फटाफट से टाइप करो, वरना फिर मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगी, ठीक है। तो आज की क्लास का बच्चों शुरू करते हैं। टॉपिक क्या है हमारा? भगत आंदोलन, जनजातीय आंदोलन से शुरुआत कर रहे हैं। क्लास का टॉपिक क्या है? भगत आंदोलन, ठीक है बच्चों। तो किसका पार्ट है ये? जनजातीय आंदोलन का पार्ट है। यहां से क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट हम सबका टॉपिक है। तो अभी तक इस टॉपिक को बस जल्दी ही शुरू कर रहे हैं। जो बच्चे मुझे नहीं जानते थोड़ा सा इंट्रो दे देती हूँ। अनअकैडमी प्लस पे, अनअकैडमी प्लस पे मैं लाइव क्लासेस लेती हूँ RAS ACF exam के लिए। जो भी मेंबर्स अभी तक एमआरपीएन हमारी स्वीट सी फैमिली का पार्ट नहीं बने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बने, क्योंकि हमारा लक्ष्य है मारो rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, इसको गांव-गांव तक पहुंचाना। और ये वीडियोस बच्चों ऐसे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी तो कर रहे हो उनको तो काम आएगा, लेकिन जो छोटे बच्चे सिक्स्थ क्लास में कोई बच्चा है, एट्थ क्लास में, सेवन्थ क्लास में, उनको भी आप दिखाएंगे, उनकी भी तैयारी अच्छी होगी, ठीक है। तो सबके साथ शेयर आपको करना है। और मेरे जो बैचेस चल रहे हैं अनअकैडमी प्लस पे, सिस्टमेटिक तैयारी के लिए, टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ तैयारी के लिए, इंजॉय करते हुए तैयारी के लिए, टेस्ट सीरीज जिसमें आपको साथ में मिल जाए, आपकी पढ़ाई आसान हो जाए, अनअकैडमी प्लस से मुझसे जुड़ जाइए। मेरे बैचेस चल रहे हैं focus RAS, pre cum mains. इसकी खास बात है इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में अलग अलग बैचेस हैं, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश मीडियम, जिसमें मैं आपको लगभग लगभग इनका अस्सी परसेंट सिलेबस करवा के दूंगी प्री और मेंस का, ठीक है। मैं अलग बैचेस लेती हूँ, इकट्ठा नहीं पढ़ाती हूँ। इसके साथ साथ जो बच्चे ACF की तैयारी कर रहे हैं वो मेरे कोर्सेज देख सकते हैं। पेपर वन अस्सी परसेंट सिलेबस कवर है, इंग्लिश का अस्सी परसेंट और एनवायरमेंट ऑप्शनल फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट। और इसका नया बैच मैं शायद से दिसंबर में लॉन्च कर दूंगी एनवायरमेंट का, ठीक है। तो ये तो ज्वाइन करोगे। इसके साथ साथ बेनिफिट्स बहुत सारे मैंने बता दिया, टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ निमोनिक्स, फ्री टेस्ट सीरीज मिलेगी, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करवाई जाएगी। अगर वर्किंग प्रोफेशनल है, उसी टाइम क्लास नहीं देख पाते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, रिकॉर्डिंग मिल रही है, पीडीएफ मिल रही है। और इससे भी बड़ा फायदा है ऑल इन वन, सभी एग्जाम की तैयारी करो अनअकैडमी प्लस पे एक ही subscription में, कोई अलग अलग पैसे नहीं भरने बच्चों सबके, और क्या चाहिए। और हमारा जो कोड है, डिस्काउंट भी मिल रहा है आपको दस प्रतिशत। कैसे? हमारी फैमिली का जो कोड है इसको यूज करना M R P ten, M R P ten code use करोगे आपको दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है।
Unacademy के RPSC पेज पे जाके गेट Subscription पे क्लिक करो। गेट Subscription पे क्लिक करते ही ये जो टू मंथ्स का Subscription है, टू मंथ्स का नहीं सॉरी टू ईयर्स का, हाँ, इसको जो है बच्चों चूज कर लेना जो बच्चे RAS की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। ये कोड लगा देना MRP10, दो साल का Subscription आपको पड़ेगा साढ़े सात हज़ार रुपये, मतलब तीन सौ रुपये महीना। मतलब कि एक बच्चे ने मुझे बताया मैम Unacademy प्लस ज्वाइन करना ऐसा है जैसे महीने में मोबाइल रिचार्ज करा रहे हो, तो बच्चों वैसा ही है, इतना ही सिंपल है, इतना महंगा नहीं है। जो बच्चे बहुत सारे पेपर की तैयारी कर रहे हैं, जिनका ये है कि एक साल में हमें पेपर निकालना है, दो साल में, तो वो एक साल दो साल का ज्वाइन कर लें। एक साल का बच्चों तिरसठ सौ रुपये है, इसमें सौ रुपये महीना और ऐड करोगे बारह सौ रुपये पूरे एक साल का फ्री में मिल जाएगा, तो दो साल का कर लो। जो बच्चे सिर्फ एक एक पेपर की तैयारी कर रहे हैं, जिनका टारगेट सिंगल पेपर है, तो वो अपना एग्जाम देख के कि कब आने वाला है उसके अकॉर्डिंग, जैसे ACF वाले तीन महीने का, PATWARI वाले तीन महीने का, ऐसे आप बैचेस ज्वाइन कर सकते हैं। कोड लगाना मत भूलना MRP10, ठीक है। तो अब हम शुरुआत करने लगे हैं किससे, किससे शुरुआत कर रहे हैं? भगत आंदोलन, जनजातीय आंदोलन, ठीक है बच्चों, भगत आंदोलन। तो ये बात कहाँ की कर रहे हैं हम, ये आंदोलन कहाँ पे हुआ, कैसे हुआ? बहुत सारे भगत है बच्चों, ठीक है। ऐसे देखो जैसे मैं बना रही हूँ, खूब सारे भगत हैं। भगत किसके होते हैं ये तो आपको पता ही होगा, बहुत सारे भगत हैं, ठीक है। भगत किसके होते हैं? भगत होते हैं गुरु के। तो ये आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया? गुरु जी के द्वारा चलाया गया। अब इमेज पे मत जाना, जैसी मुझसे बन रही है मेरी ड्राइंग तो ऐसी ही ठीक ठाक ही है, वो बस आप देखते चले जाओ मैं जो बना रही हूँ, ठीक है, ठीक है। ये गुरु जो है गले में माला तो पहनते हैं, इन्होंने माला पहनी हुई है, ठीक है। तो ये है गुरु गोविंद गिरी, जिन्होंने इस आंदोलन को लीड प्रोवाइड की, नेतृत्व प्रोवाइड किया, ठीक है। अब ये बात सारी हो कहाँ रही है? भगत गुरु साधना करने कहाँ जाते हैं? जंगल वाले एरिया में, और सबसे दूर दराज जो सबसे दूर एरिया होता है वहां पे जाते हैं। तो Rajasthan में सबसे दूर कौन सा पड़ रहा है? दक्षिणी इलाका। तो ये भगत आंदोलन कहाँ पे हुआ है बच्चों? ये हुआ है बागड़ में। बागड़ में मतलब कि कौन से दो जिले आ गए? बांसवाड़ा, बांसवाड़ा आ गया और साथ में आ गया हमारा डूंगरपुर, ठीक है। अब पूछोगे ये गुरु कहाँ से आए, इनका जन्म कहाँ पे हुआ? तो इन गुरु गोविंद गिरी जी का जन्म डूंगरपुर में हुआ है बच्चों, ठीक है। डूंगरपुर के अंदर कौन से गांव में? बंसिया गांव के अंदर। कहाँ पे हुआ है बच्चों? बंसिया गांव में। इन्होंने क्या काम किया? इन्होंने जितने भी हमारे भगत थे वो कौन सी जनजाति के हैं? भ से भगत, भ से भील जनजाति। तो ये आंदोलन कौन सी जनजाति का था बच्चों? भील समुदाय का ये आंदोलन था। इतना पॉइंट याद हो गया। भगत आंदोलन, गुरु गोविंद गिरी, जन्म कहाँ पे हुआ? बंसिया डूंगरपुर गांव में। आंदोलन कहाँ का है? बागड़ का है, भील समुदाय का ये आंदोलन है, ठीक है। ये गुरु गोविंद गिरी जी ने क्या किया, कुछ जो है जनजातीय समुदाय में जैसे सामाजिक बुराइयां होती है, जैसे डाकन प्रथा, ठीक है, उसको दूर करने के लिए इन्होंने इकट्ठा करने का काम किया। इनमें गुरु गोविंद गिरी जी ने भीलों के अंदर जो उनके अधिकार हैं उनके लिए खड़े होने के लिए, आवाज उठाने के लिए इनको संगठित करने का काम किया। अब जब बच्चों किसी चीज को संगठित करना होता है, पॉलिटिकल पार्टियां देखते हो चुनाव लड़ती हैं, तो चुनाव पे क्या कहती है, इस पे बटन दबा के आना, इस चिन्ह पे। तो एक चिन्ह, एक जगह हमें चाहिए होती है। अब आपको RAS RPSC की तैयारी करनी है, एक प्लेटफॉर्म तो चाहिए ना आपको, जो हमने आपको अनअकैडमी प्लस पे दे दिया, मारो rajasthan बना दिया, भाई गांव-गांव तक जाना है, बच्चे अपने पेपर की तैयारी करें तो करें। हाँ, एक बात बताना भूल गई, कांस्टेबल का पेपर आया है, जितनी वीडियोस अभी तक मैंने कराई है, लर्न विद ट्रिक्स हो जिसमें rajasthan का मैप करवाती हूँ, rajasthan अध्ययन की किताब देख लो, दो क्वेश्चन अध्ययन की किताब से आए और मैप वाले से बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं। तो अभी तो सिर्फ ट्रेलर है मारो rajasthan का, इतने में से जब पांच छह पांच छह क्वेश्चन हर पेपर में आए हैं कांस्टेबल के, तो आगे सोचो आप क्या होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन आया था मत्स्य जनपद पे, मत्स्य जनपद की राजधानी पूछी गई, विराटनगर है, और महाभारत के टाइम पे कौन से जनपद के अंदर पांडव रुके थे, तो मत्स्य जनपद उसका आंसर है। rajasthan अध्ययन की किताब जाके पढ़ लो, वीडियोस देख लो, समझ जाओगे। rajasthan के बॉर्डर पूछे गए, उदयपुर में कितने संभाग हैं, rajasthan के साथ कौन सा जिला बॉर्डर नहीं करता है, सब मैंने करवाया हुआ है ये आपको, तो सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, पेपर काफी आसान लगेगा, ठीक है। गुरु गोविंद गिरी, ठीक है। तो हम बात कर रहे थे एक संस्था, एक जगह तो चाहिए, RAS की तैयारी करनी है, मैं प्लेटफॉर्म दे दिया ना, अनअकैडमी प्लस पे आ जाओ, मारो rajasthan पे आ जाओ। तो गुरु जी ने क्या किया कि एक सभा बनाते हैं, सभा को अट्रैक्ट करने के लिए कोई निशान, कोई नाम ऐसा देना चाहिए जो भक्तों को एकदम से, जो भील है उनको एकदम से क्या करे बच्चों, अट्रैक्ट करे। तो ये याद कर लो कि गुरु गोविंद गिरी जी है ना, ये मान लो गुरु गोरखनाथ, बाबा गोरखनाथ जो है, बाबा गोरखनाथ किसके थे, भोलेनाथ को मानते हैं, उनके जो है सबसे बड़े भगत थे। तो जो जनजाति समुदाय है वो भी भोलेनाथ को मानते हैं। भोलेनाथ अपने गले में क्या पहनते हैं, मैंने ये माला क्यों बनाई है, सर्पों की मुंड माला पहनते हैं, ऐसे याद करो, ठीक है। तो गुरु गोविंद गिरी जी ने कौन सी सभा बनाई है बच्चों, उनको इंडिकेट करने के लिए, निशान दिखाने के लिए संप सभा, याद कर लोगे, सांपों की सभा याद करवाने के लिए, ताकि वो अपने आप से उन्हें अपनापन लगे, भीलों को इसमें अपनापन लगे। ये सभा कब बनाई बच्चों, सांप की मूवमेंट देखिए कैसी होती है, ऐसे रेंगता हुआ चलता है ना, चलता है कि नहीं चलता है, ऐसे ही चलता है। इसमें कौन सा नंबर दिख रहा है आपको, नंबर बताओ मुझे। जब मैं ऐसे ऐसे कर रही हूँ तो तीन नंबर दिख रहा है, ठीक है, और जब मैं इसको पूरा सांप बना देती हूँ ऐसे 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 तो आठ नंबर दिख रहा है, आठ दो बार आएगा। ये सभा बनी है अठारह सौ तिरासी में, आठ और तीन याद कर लोगे कब बनी है, अठारह सौ तिरासी में। अब जब गुरु पधारते हैं आपके घर में या कहीं पे भी, उनको सर्वोच्च स्थान देते हो, सबसे ऊंचा स्थान, ताकि उनका मान बढ़ जाए। तो ऐसे ही सारे भीलों की एक मीटिंग हो रही थी, सभा हो रही थी, सारे भील एकत्रित हुए थे प्रोटेस्ट करने के लिए, ठीक है। कहाँ पे एकत्रित हुए, जहां पे मान, गुरु जी का मान बढ़े, कहाँ पे, मानगढ़ पहाड़ी पे। कहाँ इकट्ठे हो जाते हैं सब लोग बच्चों, मानगढ़ पहाड़ी पे। अब दिन कौन सा है जिस दिन इकट्ठे हुए, अठारह सौ तिरासी के लास्ट में क्या है, तीन। यहाँ पे भी जो सन करवाने जा रही हूँ उसमें भी लास्ट में तीन आएगा। कौन सा है बच्चों, उन्नीस सौ तेरह।
1913, बात है 17 नवंबर की, बात है 17 नवंबर की। अब 17 में भी जोड़ देख लो, सात प्लस एक आठ, वही संप सभा वाला नंबर आ रहा है। 17 नवंबर 1913 को मानगढ़ पहाड़ी पे के बहुत सारे भील जो है समुदाय के हमारे लोग भाई बहन प्रोटेस्ट करने के लिए इकट्ठा हुए थे। ब्रिटिश सरकार तो काम क्या है उसका, ब्रिटिश सरकार ने क्या कर दी, गोलीबारी कर दी। क्या कर दी बच्चों, गोलीबारी कर दी। जो बेचारे हमारे निहत्थे भील भाई बहन थे, कितनी संख्या में मारे गए, क्वेश्चन भी आता है पेपर में, 1500 की संख्या में मारे गए। 1500 की संख्या में भील भाई बहन जो है हमारे इसके अंदर मारे जाते हैं। और क्या होता है, नतीजा क्या होता है, जब पता है ना हमें कलयुग है, वो ज़्यादा वो थे, पावरफुल थे ब्रिटिशर जो है, गुरु गोविंद जी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और इस मूवमेंट को दबा दिया जाता है, इस मूवमेंट को दबा दिया जाता है। गुरु गोविंद जी का जन्म कहाँ पे बताया, डूंगरपुर बंसिया गाँव, डूंगरपुर बंसिया गांव। डेट भी याद कर लो कब होता है, सर्दियों में जन्म होता है। और ये जो गुरु अवतार लेते हैं, गुरु तो अवतार लेकर आएंगे ना भगवान का, किसके घर में अवतार लेकर आते हैं, बंजारा फैमिली के घर में। तो गुरु गोविंद जी का जो जन्म होता है कौन सी फैमिली में होता है, बंजारा फैमिली में। किस दिन होता है, बीस दिसंबर, 20 दिसंबर 1858, यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जस्ट अगले साल 20 दिसंबर 1858 को जो है वो इनका जन्म होता है। याद कर लोगे। अब मानगढ़ धाम पे इतना बुरा हत्याकांड करा तो किसकी याद दिला दी, डायर की याद दिलवा दी, जनरल डायर जलियांवाला हत्याकांड याद दिला दिया। तो मानगढ़ पहाड़ी को जो धाम माना जाता है, मानगढ़ धाम, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं बच्चों rajasthan का दूसरा जलियांवाला बाग। हत्याकांड नहीं, हत्याकांड में अलग है, अलग से करवाऊंगी, नीमूचाना हत्याकांड आएगा, नीमड़ा हत्याकांड आएगा। इसको बोलते हैं rajasthan का जलियांवाला बाग। अब आप पेपर में कंफ्यूज नहीं हो जाओ कि बाग पूछा है या हत्याकांड, तो सिर्फ बाग पे रुक जाओ। मानगढ़ पहाड़ी क्या है, एक धाम है। तो मानगढ़ धाम को हम क्या बोलते हैं, rajasthan का जलियांवाला बाग। एक भारत का जलियांवाला बाग जो हमारे पंजाब में है, 13 अप्रैल 1919 को हुआ था, और ये जो है rajasthan का जलियांवाला बाग। तो बच्चों जब स्थान पूछे तो आंसर आएगा मानगढ़ धाम, और क्वेश्चंस में अलग से डिटेल भी कराऊंगी, ठीक है। तो याद हुआ भगत आंदोलन या नहीं हुआ, एक बार क्विक रिकैप करते हैं। भगत आंदोलन, भील समुदाय, गुरु गोविंद गिरी, ठीक है। जन्म इनका कहाँ पे होता है, डूंगरपुर के अंदर, बंजारा फैमिली में, बंसिया गांव में, ठीक है। किस दिन होता है, 20 दिसंबर 1858 को। कौन सी सभा बनाई, संप सभा बनाई। कब बनाई, 1883 में बनाई। कब इकट्ठे हुए सारे भील समुदाय के लोग अपने अधिकारों के लिए ब्रिटिशर्स के खिलाफ, 17 नवंबर 1913 को। कहाँ इकट्ठा हुए, मानगढ़ धाम, मानगढ़ पहाड़ी के ऊपर। कितने भीलों को मार दिया गया फायरिंग में, 1500 भीलों को मार दिया गया। और मानगढ़ धाम को क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं rajasthan का जलियांवाला बाग।
याद हो गया। ये था हमारा भगत आंदोलन। वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है, ऐसे वीडियोस चाहिए, कौन-कौन से टॉपिक पे चाहिए बता दो। ज्योग्राफी में भी Blackboard class चाहिए, आर्ट एंड कल्चर में भी Blackboard class चाहिए, साइंस में भी चाहिए, कमेंट में लिख दो। वीडियो कैसा लगा है बताओ, ठीक है। लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो। सब्सक्राइब करके घंटी बजाना मत भूलना, क्योंकि भूल जाओगे तो मेरा कोई भी वीडियो किसी भी टाइम आ सकता है, आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है। और मेरी प्लस प्यारी इनर सर्कल कम्युनिटी का पार्ट बढ़ो। इसी तरीके से पढ़ने के लिए MRP10 कोड लगा लेना। मुझसे जुड़ सकते हो मेरे ट्विटर इंस्टा अकाउंट पे, फेसबुक पेज है RAS क्रैकर, यहाँ पे भी, और मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, ठीक है, कांटेक्ट कर लेना। कोई बात बात पूछनी हो, कोई पढ़ाई से रिलेटेड प्लस के रिगार्डिंग, तो आप मुझसे बात कर सकते हो। और लाइक सब्सक्राइब शेयर बच्चों ज़रूर कर देना। वीडियो कैसा लगा लिख के ज़रूर जाओगे, शेयर करना, ठीक है, क्योंकि हर गांव-गांव तक पहुंचना है, ठीक है। तो अगली वीडियो में मिलती हूँ, तब तक आप सबको मेरी घनी घनी राम राम।